सवे भवन्तू सुखिन भाग तीन उधर वगमंत मुक्ती की आकांक्षा जो गुरू उब्देश के अनुरूपो ग्रहन करें तुम क्यूं जाती पंथवाद की वियर्थ दिवार उठाते पंथवाद के भवर में क्यूं तुम धर्म की नाव फसाते आत्मा की नाही कोई जाती होती है नाही कोई पंथ होता है कर्मों के आधार पर आत्मा को रंग रूप योनी एश्वर्य निर्धनता उपहार स्वरूप अत्वा दन स्वरूप प्राप्त होते हैं कर्मों के कारण ही, आत्मा शरीर बंधन में आती है, अत्वा, शरीर बंधन से मुक्त हो जाती है, आध्यात्म के बहुत से पथिक, वियर्थ की दिवार उठाने में अपना अनमोर जीवन व्यतीत कर देते हैं. अज्ञान में कर्म के कारण, यह संसार विभिन मतों और पंथों में विभाजित है, शर्वादेक में हित्वपून कर्म है, लेकिन ज्ञान को भूलने के कारण, आध्यात्म के अधिकतर पतिक, कर्म को गौन मानते हुए जीवन जीते हैं. कर्म बिना मनुश्य जीवित नहीं रह सकता जैसे किसी को किसी वस्तू सामगरी की आवश्यक्ता हो तो उसे दुकान तक जाना ही होगा तभी वांशित वस्तू सामगरी प्राप्त की जा सकती है घर बैठे वांशित वस्तू सामगरी प्राप्त नहीं की जा सकती है यदि ओनलाइन ओर करें, तो ओर करने का कर्म तो करना ही होगा अथ्वा ठेले क्रेडी के माध्यम से खरी दें, तो घर से बाहर तक तो जाना ही पदता है यह कर्म किसी अन्यव्यक्ती नौकर सेवक से तो करवाए जा सकते हैं लेकिन पेट की क्षुधा के लिए तो स्वयम को ही भोजन ग्रहन करना पता है प्यास बुझाने के लिए स्वयम को ही पानी ग्रहन करना पता है स्वयम की गंदगी स्वयम को ही निर्वासित करनी पती है लगातार चार